आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और हमारा आज का प्रश्न प्रसिद्ध कोणार्क सूर्य मंदिर से संबंधित है। हमारा आज का प्रश्न है, सूर्य मंदिर से संबंधित रहस्य और उसके पीछे क्या इतिहास है। तो आज के प्रश्न में मैं आपको इसके बारे में विस्तृत जानकारी देने वाली हूँ, तो ध्यान से सुनिए। इस प्रश्न का उत्तर है, इतिहासकारों के अनुसार कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण एक सैंडविच की तरह किया गया था, जिसके मध्य में एक लोहे की प्लेट लगी हुई थी और उससे मंदिर के पिलर जुड़े हुए थे। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि कोणार्क सूर्य मंदिर के शीर्ष पर बावन टन का एक बड़ा सा चुंबक रखा गया था, जिसको इन खंभों से संतुलित किया गया था। और यह भी कहा कहा जाता है कि मंदिर के अंदर में भगवान सूर्यदेव की एक प्रतिमा यानी कि एक मूर्ति रखी हुई थी और इस चुंबक के प्रभाव की वजह से वह मूर्ति हवा में तरंगती हुई यानी कि हवा में उड़ती हुई दिखाई पड़ती थी। इस वजह से वहाँ पर प्राचीन काल में बहुत से तीर्थयात्री दर्शन करने के लिए और पूजा करने के लिए आते थे। किंतु इस बावन टन के चुंबक की वजह से समुद्र से जो भी नौकाएं और बड़े-बड़े जहाज आते थे वो हमेशा दिशाहीन हो जाते थे और मंदिर की ओर खींचे चले आते थे। दिशाहीन होने की वजह से वो टकरा जाते थे और उनमें काफ़ी नुकसान होता था। इस वजह से उस समय पुर्तगाली नाविकों ने मंदिर पर हमला किया। वहाँ से मंदिर के शीर्ष पर स्थित बावन टन के चुंबक को वहाँ से हटा दिया था और चुंबक वहाँ से हट जाने की वजह से समुद्र में आने वाले बाकी के जहाज़ों का आवागमन सुचारू रूप से होने लगा था और इसके बाद ही अंग्रेज लोग हमारे भारत देश में आए थे। तो आज के प्रश्न का उत्तर मैंने आपको इस वीडियो द्वारा दे दिया है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की दी गई जानकारी ज़रूर से पसंद आई होगी। तो जल्दी से हमारी वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.